कमोडिटी मार्केट इस समय उफान पर है। रूस की तरफ से यूक्रेन पर हमले के कारण इस मार्केट में तेजी का सिलसिला जारी है। कमोडिटी महंगा होने के कारण सरकार के साथ साथ इंडस्ट्री की भी हालत पतली हो गई है। कच्चा तेल इस समय 11 सालों के उच्चतम स्तर पर है। सप्ताह के आखिरी दिन कच्चा तेल करीब 7% की तेजी के साथ $118 प्रति बैरल के स्तर पर बंद हुआ था। एल्यूमिनियम और कॉपर भी इस समय रिकॉर्ड ऊंचाई पर पहुंच चुके हैं। जिंक 15 सालों के उच्चतम स्तर पर है। खाने का पाम ऑयल भी महंगा है, जबकि कॉफी का दाम 11 सालों के उच्चतम स्तर पर पहुंच गया है। वहीं उधर गेहूं भी महंगा हो गया है। कच्चा तेल महंगा होने से पेंट उद्योग, सीमेंट, FMCG और एविएशन सेक्टर पर काफी बुरा असर हुआ है। पेंट इंडस्ट्री के लिए कच्चे माल पर होने वाले खर्च में क्रूड का हिस्सा 60% है। पेंट इंडस्ट्री में crude oil डेरिवेटिव्स जैसे मोनोमर्स और टाइटेनियम डाइऑक्साइड का इस्तेमाल किया जाता है। सीमेंट इंडस्ट्री में ढुलाई समेत अन्य खर्च में कच्चे तेल का योगदान 30% है। इसके अलावा कोयला महंगा होने के कारण भी इस इंडस्ट्री पर असर हुआ है। क्रिसिल रिसर्च का मानना है कि इस साल पावर और फ्यूल कॉस्ट में 35 से 40% तक की बढ़ोतरी संभव है। सीमेंट के लिए कच्चा माल महंगा हो रहा है। टोटल कॉस्ट में कच्चे माल का योगदान 15 से 17% तक होता है। यूक्रेन क्राइसिस के कारण एग्री कमोडिटी महंगा हो गए हैं, जिसके कारण FMCG कंपनियां इस साल रेट बढ़ाने के लिए मजबूर हैं। हिंदुस्तान यूनिलीवर ने फरवरी में 2 बार रेट बढ़ाए हैं। माना जा रहा है कि मार्च के महीने में कई FMCG कंपनियां रेट बढ़ा सकती हैं। महंगे तेल से एविएशन सेक्टर पर सबसे बुरा असर पड़ा है। एविएशन सेक्टर का 35% खर्च केवल फ्यूल पर ही होता है। कोरोना महामारी के बाद यह सेक्टर अपने पैर पर दोबारा खड़े होने की कोशिश कर रहा है। ऐसे में महंगे तेल ने इस सेक्टर की कमर तोड़कर रख दी है। अलग अलग कमोडिटी की कीमत में उछाल के कारण सीमेंट के stocks, paint stocks, gas companies, rubber और टायर कंपनी एविएशन के स्टॉक पर भारी दबाव है। Bureau report, Market Times TV. सर्दियों में जब लगे वार्डरोब को अपडेट है करना, तब बिग ब्लिस के क्लोथिंग सेक्शन को एक्सप्लोर है करना। बिग ब्लिस, खुशियों की अपनी दुकान।